नमस्कार, मैं दीपिका being mummy चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आप एक नॉन वेजिटेरियन हैं तो ये वीडियो है ना आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा आपके दूध को बढ़ाने के लिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं जो टिप बताने वाली हूँ ना वो नॉन वेजिटेरियन को ही काम करने वाला है। क्योंकि जब मैं स्टडी कर रही थी तो मैंने देखा कि काफ़ी सारे रिसर्च में ऐसा देखा गया है कि सामन मछली जो होता है ना वो माँ का दूध का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए जो है हंड्रेड परसेंट जो है हेल्पफुल करता है। मतलब अगर आप सामन मछली का इस्तेमाल करते हो अपने खाने में तो आपके दूध की क्वांटिटी जो है ना अगर टेन परसेंट है ना तो वो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। मतलब इतना ज़्यादा वो जो है बूस्ट करता है आपके दूध का सप्लाई को और भी ज़्यादा इम्प्रूव करने के लिए। साथ ही साथ दूध की क्वालिटी जो है ना वो भी बहुत बहुत बेटर कर देता है, बच्चे इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहते हैं। सामन मछली को इस्तेमाल करना चाहती हैं ना आप तो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होगा कि आपको जो ये सामन मछली है वो फ्रेश मिले, मतलब ताज़ी उपलब्ध हो। इस तरह से आप इस तरह इस तरह का मछली आप इस्तेमाल कीजिए अपने आहार में। यह जो होता है ना वसायुक्त ओमेगा थ्री और अनावश्यक वसायुक्त अम्ल जो होते हैं इसके अंदर परिपूर्ण होता है। फॉर एग्जांपल इसके अंदर जो है ई एफ ए होता है जो कि बहुत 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 ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है हमारे हेल्दी डाइट को मेंटेन करने के लिए। यह खाद्य पदार्थ जो है माँ का जो दूध है उसको भी बूस्ट करने के लिए सर्वोत्तम है। यह जो है एक तरीके का सुपर फूड है। आप चाहो तो इसे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी कुक कर सकते हो, चाहो तो भून करके खा लो या फिर आप इसे ओवन के अंदर जो है अच्छे से पका करके खा लो या फिर आप जो है इसे अच्छे से रोस्ट करके खा लो। डिपेंड आपको इसको किस तरह से खाना है आप खाइए। ध्यान रखिएगा कि ज़्यादा तेल मसाला ना हो और इस तरह से आप इस फ़िश को खाइए तो इससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। I hope आपको इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगा। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना मत भूलिएगा और इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए और being mummy फैमिली का पार्ट बनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ जो bell icon है उसे भी ऑन कर दीजिएगा।